हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं self Gyan और आज हम डिस्कस करेंगे कि P T S four, five, six, वैसे pts 4 का मैं आपको synopsis दिखाऊंगा और उसके बारे में बात करेंगे कि कैसे उसको अप्रूव कराना है, कैसे प्रोजेक्ट फाइल बनानी है और कितने वर्ड्स के अंदर वो होनी चाहिए, हैंड रिटन होनी चाहिए या टाइप होनी चाहिए और उसको कहाँ पे भेजना है। अगर आप बी टी एस में आपके 40% मार्क्स नहीं आए, आप प्रोजेक्ट में फेल हो गए तो फिर कितनी फ़ीस आपको पे करनी है। तो इन सब को हम गहराई से डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो ये सिर्फ ignou के स्टूडेंट की हेल्प के लिए चैनल बनाया हुआ है, तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन को पक्का प्रेस कर ले। एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर ऑलरेडी वीडियो डिस्कस की जा चुकी हैं, आप प्लेलिस्ट चेक करके अपनी क्लासेस कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये हम एक synopsis आपको दिखाएंगे। इस synopsis के बारे में तो आपको मैं बताऊंगा कि आपको synopsis कैसे कैसे करना है, और इस वीडियो को देखने के बाद आप भूल जाओगे कि किस तरीके से जो है आपको सारे पॉइंट एक एक करके मैं क्लियर करूंगा और आपको उसको गहराई से समझना है। सबसे पहली बात है कि जैसे ही आप जो है pts 4 यानी कि ये बी टी एस के अंदर में आता है, तो इसमें ये जो है फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के अंदर जो है आप इसमें अपने प्रोजेक्ट जब सबमिट करते हो तो ये जो है आपकी नॉलेज को बढ़ाने के लिए है, टूरिज़्म की नॉलेज को बढ़ाने के लिए है। आप इसको हिंदी या इंग्लिश दोनों में किसी में भी लिख सकते हो। और जो टॉपिक है synopsis का वो आपके अच्छी पकड़ वाला टॉपिक होना चाहिए, यानी कि कोई ऐसा टॉपिक होना चाहिए जिसमें आप अच्छे से उसको लिख सकें। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। प्रोजेक्ट जो है इसी आपकी नॉलेज इन्हेंसमेंट के लिए है और इन सब चीज़ों को आपको गहराई से देखना है। और आपको अपनी डिग्री कंप्लीट करने के लिए प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी है और मिनिमम 40% आपके मार्क्स होने ही चाहिए। जब आपके पास 40% अगर मार्क्स आपके प्रोजेक्ट में आ गए तो आप डी ग्रेड के साथ पास हो जाओगे, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर उससे कम नंबर आ गए तो फिर आपके लिए मुश्किल है, आपको दोबारा प्रोजेक्ट सेम प्रोसेस दोबारा करना पड़ेगा। ठीक है, पहले कोशिश करना है कि प्रोजेक्ट जो है, जो प्रोजेक्ट का जो टाइप है तो वो जो है आपको जब प्रोजेक्ट लिखते हैं तो वो एक साइड में लिखना है। और सबसे अच्छा प्रोजेक्ट होता है जैसे इसमें टाइप करके लिखा है ना, ये सब कुछ टाइप है। अगर आप टाइप, टाइप करा लेंगे तो सबसे अच्छा रहेगा प्रोजेक्ट। अगर आप टाइप नहीं करा सकते तो वन साइड पेज पे यूज करना है, अच्छी हैंड राइटिंग में लिखना है। लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि आप जो है टाइप प्रोजेक्ट और synopsis का यूज करें। आपकी समझ में आ गया होगा, आप दोनों तरीके से लिख सकते हैं। अगर किसी के पास कंप्यूटर अवेलेबल नहीं है, अवेलेबल नहीं है और वो टाइप नहीं करा सकता तो अच्छी हैंड राइटिंग में उसकी जो है प्रोजेक्ट और synopsis वगैरह होनी चाहिए। लेकिन उससे क्या है, थोड़ा टाइप करने वाला आसानी से पढ़ा जा सकता है और वो आप के मार्क्स अच्छे आने में उसकी संभावना थोड़ी सी बढ़ जाती है।
जो इसका फर्स्ट फॉर्मेट है उसको अनेक्सचर बी के अंदर दिया गया है। जो फर्स्ट पेज का synopsis वगैरह का जो फॉर्मेट है, आपका जो synopsis है वो चार सौ से चार हज़ार से पाँच, वो जो आपका जो प्रोजेक्ट है वो चार हज़ार से पाँच हज़ार वर्ड के बीच में आपका होना चाहिए। आप फ्री हैं, ठीक है। आप अपने प्रोजेक्ट को किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, आप हिंदी में लिखो या इंग्लिश में लिखो, आपकी इसमें छूट है, आपका मीडियम की कोई बाउंडेशन इसके अंदर नहीं है। जैसे ही आप एडमिशन लेते हो तो अपना आपको अपने प्रोजेक्ट गाइड के साथ अपना काम शुरू कर देना चाहिए, अपने सुपरवाइज़र के साथ अपना प्रोजेक्ट बनाने का। आपको लास्ट डेट का वेट नहीं करना चाहिए। जैसे ही आपने रजिस्ट्रेशन किया, अपने गाइड को पकड़ो स्टडी सेंटर के, पॉइंट डिस्कस करो, प्रोजेक्ट synopsis बनाओ, गाइड के साइन कराओ, ठीक है। आपको ज़्यादा उसमें लेट नहीं करना। आप जितना ज़्यादा लेट करोगे लास्ट मोमेंट पे क्या है, आप घूमोगे अपने स्टडी सेंटर पे। अब कोविड जैसी सिचुएशन फ़िलहाल है तो इस टाइम पे क्या है, आपको ना प्रोजेक्ट कोई नहीं मिल रहा, स्टडी सेंटर बंद है, रीजनल सेंटर बंद है, आप कहाँ साइन कराते हुए घूमोगे, तो बहुत सारे प्रॉब्लम को आपको फेस करना पड़ता है। तो अब बात करते हैं कि pts 4 के पॉइंट के ऊपर चलते हैं कि आपको इसको कैसे बनाना है। जैसे pts 4 का है प्रोजेक्ट प्रपोजल synopsis है, ये पुरानी synopsis है, फॉर एग्जांपल मैंने आपको इसको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, आपकी जो synopsis है वो ज़्यादा से ज़्यादा 400 वर्ड के अंदर में ख़त्म हो जानी चाहिए। आपको सबसे पहले एक थीम सेलेक्ट करनी है, मेन थीम जो होती है pts 4 की, उसकी मेन थीम आप सेलेक्ट कर लेना। सबसे पहले उसका एक टॉपिक लिखना, हम साथ साथ में इसके साथ आपको डिस्कस करते चलेंगे। उसका एक आप टॉपिक लिखेंगे, यहाँ पे आपका इनरोलमेंट नंबर हो जाएगा, यहाँ पे प्रोग्राम हो गया, यहाँ पे आपका pts 4 हो गया, यहाँ पे आपका एड्रेस हो जाएगा, अपना एड्रेस पूरा लिख देना। उसके बाद रीजनल सेंटर का लिख देना आप। यहाँ पे पोर्ट ब्लेयर है, यूपी बिहार, जहाँ पे भी आप रहते हैं, दिल्ली, वहाँ पर अपना एड्रेस डाल देना। <clears throat> उसके बाद स्टडी सेंटर का नाम लिख देना। उसके बाद स्टडी सेंटर का कोड यहाँ पे डाल दोगे। उसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आप टाइटल लिखोगे, आपका जो अगली बार जो प्रोजेक्ट होगा, दोनों के टाइटल सेम होने चाहिए, एक वर्ड भी इधर से उधर नहीं होना चाहिए, वरना आपका प्रोजेक्ट जो है मुश्किल में आ जाएगा। यानी कि जो प्रोजेक्ट आपने का टाइटल आपने synopsis में दिया, वही प्रोजेक्ट का टाइटल आपको अपने प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंदर देना है जब आप दोबारा उसको सबमिट करोगे। एक वर्ड का भी चेंजमेंट इधर से उधर नहीं करना। तो सबसे पहले आपने टॉपिक लिया, फिर टॉपिक के अंदर क्या होता है, आप डिस्क्रिप्शन दोगे कि आप किस पर्पज़ के लिए कर रहे हैं, आप कैसे उसको बनाओगे, उसके अंदर आप क्या-क्या ऑब्जेक्टिव ऑफ स्टडी है, आप क्या-क्या पढ़ाई करोगे और उसका मेन पर्पज़ क्या है, किस तरीके से आप डाटा इकट्ठा करोगे, आप किस तरीके से वर्क को प्लान करोगे और क्या-क्या इश्यूज में आएंगे। तो ये सब चीज़ें आप इस अपनी इस प्रोजेक्ट की जो synopsis है उसमें आप करोगे। तो एरिया के बारे में जो आप अपना जो एरिया है, ये क्योंकि अंडमान निकोबार सब के रूप में लिया हुआ है, ये जो हम मान लिया कोई स्टूडेंट अंडमान निकोबार का है तो अपने एरिया का लेगा। आप कोशिश करना जिस एरिया में रहते हो उस एरिया के बारे में आप अपनी प्रोजेक्ट synopsis बनाएं।
ताकि आपकी जो ट्रैवलिंग है वो भी आसान हो जाए। ये नहीं कि मैं रहने वाला दिल्ली का हूँ और मैंने केरला के ऊपर synopsis बना दी, तो वो रीज़नेबल नहीं है। आपको मान लिया दिल्ली से हो तो आगरा के ऊपर बना सकते हो, मेरठ के ऊपर बना सकते हो, जो हाँ जहाँ से आपको ट्रैवलिंग जो है आसान है उस एरिया के बारे में आप अपनी synopsis बना सकते हो। और बनाते समय दो कॉपी आपको बनाना है, एक कॉपी आप भेज दोगे दिल्ली के अंदर, ठीक है, अपने गाइड से अप्रूव करा के, और एक रखोगे अपने पास, जो वो सेकंड वाली है उससे फिर आप अपना प्रोजेक्ट बनाओगे और उसको भेजोगे दोबारा फिर दिल्ली के पास, क्योंकि वो वापस नहीं आती है। चलो मैं उसके बारे में बताता हूँ अभी। तो आपको क्या करना है, दो कॉपी बनाना है, अपने सुपरवाइज़र से दोनों पे साइन ले लेना है गाइड से, ठीक है। एक को आपको सेंड कर देना है यहाँ पे इस एड्रेस के ऊपर, मैं बताते दिखा देता हूँ आपका एड्रेस। आपको क्या करना है, इस एड्रेस के ऊपर फर्स्ट वाली को सेंड कर देना है। यहाँ पे प्रपोजल को आपको सेंड करना है यहाँ पे, Programme coordinator tourism studies school of social science block number five Indira Gandhi national open university Maidan Garhi one one zero zero six eight. तो इस पर अपनी synopsis भेज दी। क्या करना था, दो बनाई थी, दोनों पे एक पे गाइड, दोनों पे साइन कराया गाइड का, सुपरवाइज़र का, एनेक्सचर और अप्रूवल ले लिया, ठीक है, अप्रूवल उसके अंदर ले लिया आपने एनेक्सचर ए के अंदर, एनेक्सचर ए नीचे है, मैं दिखाऊंगा आपको। तो उसके बाद आपको इसको एड्रेस पे आपने भेज दिया। अब नोट करने वाली बात क्या है, इस एड्रेस पे भेजने के बाद आपको एक कॉपी अपने पास रखना है, और क्योंकि जो आप यहाँ से दिल्ली भेजोगे वो चेक करके वापस नहीं भेजेंगे, उनके पास इतना टाइम नहीं है, तो इसलिए दो बनाना वहाँ और एक वो वहाँ पे जमा हो जाएगी, एक आपके पास रह जाएगी। उसके बाद लेटर ऑफ अप्रूवल लगाना इसके अंदर बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। इसके अंदर आपको लेटर ऑफ जो synopsis आप भेजोगे उसमें लेटर ऑफ अप्रूवल लगाना है। उसके बाद मतलब सुपरवाइज़र के साइन हो गए और अप्रूवल होगा। उसके बाद आपको जो ये synopsis भेजोगे वो रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजना है ताकि इधर उधर ना हो, कहीं मिस ना हो, ठीक है। उसके बाद जो टॉपिक है उसको बिल्कुल चेंज नहीं करना, मैंने पहले ही बता दिया है, एक वर्ड भी इधर से उधर नहीं होगा उसका। आपकी जो सारी डिटेल इसमें भरनी है, जो फर्स्ट पेज में है, जो पेज में आप में आएगी वो डिटेल सभी पूरी भरनी है। उसके बाद जो है जब आप इसको इस एड्रेस पे भेज दोगे अपने synopsis की गाइड से अप्रूव कराने के बाद, तो आपको अप्रूवल का वेट नहीं करना है कि दोबारा दिल्ली से अप्रूवल होगा। आपके गाइड ने अप्रूव कर दिया वो फाइनल है। उसके बाद अपना सीधा अपना प्रोजेक्ट बनाना है और उसको बना के भेज देना है। बनाने के बाद जब आप प्रोजेक्ट बना लोगे, अप्रूवल के लिए भेज दोगे, तो उसमें मैक्सिमम कितना टाइम लगता है, दो महीने का टाइम लगता है आपको प्रोजेक्ट को चेक होके आपके मार्क्स के मार्क्स के लिए। तो आप बात करते हैं थीम सेलेक्ट करने की, ठीक है।
आप थीम आप सेलेक्ट करके फिर अपना प्रोजेक्ट बना लोगे। पीटी जो फोर है उसकी अलग थीम है, पीटी फाइव की अलग है, पीटी सिक्स की अलग थीम है। इन चीज़ों तीनों की अलग अलग थीम है। हम यहाँ पे पीटी फोर की थीम की डिस्कस करेंगे। तो अब आप क्या होगा, आपने प्रोजेक्ट सबमिट कर दिया, प्रोजेक्ट की भी दो कॉपी बनाना है, ठीक है, एक अपने पास रख लेना है और एक जो है प्रोजेक्ट आपको यूनिवर्सिटी में चला जाएगा। प्रोजेक्ट आपको किस एड्रेस पे चाहिए भेजना है, प्रोजेक्ट आपको भेजना है इस एड्रेस पे, रजिस्ट्रार वो sorry director S R O and E division block two twelve Indira Gandhi national open university Indira Gandhi Maidan Garhi one one double zero six eight. इस पर आपको अपना भेज देना है। दो महीने के अंदर आपका चेक हो जाएगा। लेकिन इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात बताई है कि आपका जो एनेक्सचर से सी है उस पर जो है आपका सुपरवाइज़र का साइन होना चाहिए। अभी मैं तीनों फॉर्म आपको दिखाऊंगा। अगर आपके फोर्टी परसेंट से मार्क्स कम आते हैं असाइनमेंट में चेक होने, सॉरी प्रोजेक्ट में चेक होने के बाद, तो आपको same process synopsis guide approved और synopsis अप्रूव करा के प्रोजेक्ट बना के दोबारा फिर वहाँ पे यूनिवर्सिटी को भेजना है। और उसके साथ आपको रीसबमिशन के टाइम अलग से तीन हज़ार के आसपास का डी डी इसमें लिखा हुआ है, वो बना जो भी है तीन हज़ार या ठीक से दिखाई नहीं दे रहा, तीन हज़ार या तीन सौ, क्योंकि तीन सौ तीन हज़ार के आसपास लिखा है शायद। तो आप मुझे बता सकते हैं कि वो तीन हज़ार है या तीन सौ है, उसमें मुझे मिसप्रिंट हुआ है और मैं इसलिए आपको कंफर्म करके नहीं बता पा रहा हूँ। तो वो जो डीडी है, एक निश्चित अमाउंट का डीडी आपको दोबारा लगा के उसको रीसबमिशन के टाइम आपको भरना है। तो काफ़ी मुश्किल में आप पड़ जाओगे, तो जो कुछ भी करना है वो अच्छे से करना है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अब डिस्कस करते हैं सेम हम यहाँ पे आपने देख लिया है, ये हमने भर दिया, यहाँ पे हमने इसका इंट्रोडक्शन दे दिया, यहाँ पे अपने जो वो टॉपिक का नाम दे दिया, एक सर्टिफिकेट है, ठीक है, प्रपोजल के अंदर हमने लिख दिया। उसके बाद ये यहाँ पे उसकी डेजिग्नेशन लिख दिया लेक्चरर की और एड्रेस लिख दिया। यहाँ पे हमने इंट्रोडक्शन दे दिया अपने प्रोजेक्ट के synopsis का। इंट्रोडक्शन देने के बाद हमने फिर पर्पज़ ऑफ प्रोजेक्ट बता दिया, जैसे मैंने बताया था कि पर्पज़ ऑफ प्रोजेक्ट बता दिया कि हमारे इस प्रोजेक्ट का पर्पज़ क्या है। उसके बाद ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस प्रोजेक्ट मैंने बता दिया कि इस प्रोजेक्ट का क्या क्या महत्व है, वो हम इसमें लिखेंगे। फिर हम इसकी मेथोडोलॉजी मेथोडोलॉजी लिखेंगे और प्रोजेक्ट में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसके अंदर, फिर हम उसका कंक्लूजन निकालेंगे। कंक्लूजन निकालने के लिए बाद बिब्लियोग्राफी मानी कि हमने कहाँ कहाँ चीज़ें पढ़ी हैं और किस किस चीज़ें से हमने इस चीज़ को लिया है, वो सब चीज़ें होगी। तो आपने एक synopsis देख लिया pts 4 का और मैंने बता दिया कहाँ भेजना और कैसे कैसे आपको सारा सिस्टम करना है। अब हम डिस्कस वो भी करेंगे कि अभी ऑनलाइन में जो कोरोना के टाइम पे नए सिस्टम को हमें कैसे फॉलो करना है। तो ये हो गया। उसके बाद अब जो नया सिस्टम है क्या करना है आपको, pts 4 5 6 जिसके भी असाइनमेंट्स है उनको आपने असाइनमेंट आपने गाइड से अप्रूव करा लिया, सॉरी synopsis गाइड से अप्रूव करा लिया। अप्रूव कराने के बाद अप्रूव लेटर लगा के आपको क्या करना है, उसको ignou की मेन वेबसाइट के ऊपर जाके प्रोजेक्ट में अपलोड कर देना है और बस आपका काम ख़त्म हो जाएगा। अब हम बात करेंगे जो इसके अंदर जो मेन फॉर्म है, यहाँ से है एनेक्सचर ए जो मैंने फॉर्म बताया था प्रोजेक्ट प्रपोजल का परफॉर्मा जो है, यहाँ पे डेट डाल दोगे, यहाँ पे अपना नाम लिखोगे, यहाँ पे बी टी एस पे टिक कर दोगे या बी टी एस लिख दोगे, यहाँ पे pts 4 लिख दोगे, मान लिया 4 के लिए आप दे रहे हो, यहाँ पे रीजनल सेंटर का नाम लिख दोगे, नोएडा या दिल्ली, यहाँ पे अपना एड्रेस लिख दोगे, यहाँ पे अपना इनरोलमेंट नंबर लिख दोगे और यहाँ पे स्टडी सेंटर का नाम जो कॉलेज है वो लिख दोगे, यहाँ पे कोड लिख दोगे स्टडी सेंटर का अपने, यहाँ अपना टाइटल लिखना है। जैसे इसमें टाइटल हमने क्या दिया था, ये जो पोर्ट ब्लेयर वाला जो टॉपिक दिया था ना एक, अभी हमने अपनी synopsis का जो फॉर एग्जांपल मैंने दिखाया था, ये दिया था the Nicobar tribal community and their cultural choice of Andaman island, ठीक है। तो वो सेम टू सेम हम यहाँ पे लिख देंगे। लिखने के बाद लेटर ऑफ, ये अप्रूवल लेटर है गाइड का, यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा, प्रोजेक्ट का नाम आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद कैंडिडेट का नाम, आपका नाम आ जाएगा और यहाँ पे से गाइड जो है अपने सुपरवाइज़र साइन कर देगा, अपना नाम लिख देगा, डेजिग्नेशन लिख देगा, लेक्चरर क्या है उसका एड्रेस लिख देगा। तो वो पहला पेज ख़त्म हो गया, ठीक है। उसके बाद दूसरा पेज आ जाएगा एनेक्सचर बी, तो यहाँ पे अपना programme code B T S M P T P T S four, enrolment number, study centre code, regional centre code लिख देंगे, topic, topic of the project लिख देंगे, ठीक है। इसमें लिखा है कि यूनिवर्सिटी की जो रिक्वायरमेंट है उसको हम फिलफुल कर रहे हैं बी टी एस डिग्री के लिए, एंड ये जो प्रोजेक्ट है वो मैं सबमिट कर रहा हूँ, ये मेरा ओरिजिनल वर्क है। यहाँ पे अपना कैंडिडेट के सिग्नेचर हो जाएंगे आपके, यहाँ पे नाम ऑफ द कैंडिडेट अपना नाम लिख देना है और अपना एड्रेस और साल लिख देना है 2021 या जो भी आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद नीचे एक सर्टिफिकेट है सी, एनेक्सचर सी भी आपको जब फाइनल प्रोजेक्ट लगता है उसके अंदर जाता है। मैंने बताया था जब आप synopsis अप्रूव हो जाएगी, गाइड से अप्रूव करके उसको यूनिवर्सिटी भेज दोगे तो फाइनल प्रोजेक्ट जो है उसमें ये सर्टिफिकेट लगना है। अभी जो आप अपलोड करोगे ऑनलाइन उसमें भी ये सर्टिफिकेट साइन होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट का नाम, यहाँ पे आपका कैंडिडेट का नाम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे से सुपरवाइज़र के गाइड के साइन हो जाएंगे, उसका नाम, address, study centre, regional centre और डेट डालने के बाद आपके तीनों फॉर्म कंप्लीट हो गए, आपका प्रोजेक्ट बन गया। प्रोजेक्ट बनने के बाद आपको जाना है ignou की साइट पे, वहाँ पे एक लिंक है online submission of the project, तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, वीडियो के एंड में आपको वो मिल जाएगा और वहाँ से अपने प्रोजेक्ट को आप लेटेस्ट के हिसाब से आपको वहाँ पे अपलोड कर देना। आपको यूनिवर्सिटी हार्ड कॉपी को बना के भेजने की ज़रूरत नहीं है। और हाँ, मैं एक चीज़ बताना आपको भूल गया, ये जो synopsis है आपने टाइप करा ली, उसको हार्ड कॉपी में पक्का उसका बाइंडिंग बना के भेजना है, अदरवाइज़ जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा आपका। बुक के जैसे उसकी बाइंडिंग बना के उसको भेजना है। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट बात थी आपकी, तो मैंने इसको समझा दिया है पूरा। आशा करता हूँ बिल्कुल आपको P T S four same, बस इसमें पी टी एस फोर और फाइव और सिक्स जो जैसे मैंने अभी फोर के लिए बताया, ऐसे ही पी टी एस फाइव और पी टी एस सिक्स के लिए होगा, सिर्फ इसमें थीम चेंज हो जाएगा। अब जो पी टी एस फोर के लिए मैं बता रहा हूँ थीम आपको, तो आप उसको देख सकते हैं कि थीम में जैसे आपको क्या है, ये कल्चरल थीम होती है, आपके कल्चर के बारे में, जैसे दिल्ली में जो कल्चरल हेरिटेज है उसके बारे में बोल सकते हो, गुजरात की कल्चर, कश्मीरी पंडित का कल्चर, जम्मू डोगरा का कल्चर, ठीक है, कश्मीर का दशहरा सेलिब्रेशन के बारे में लिख सकते हो, या पंजाब के कल्चर के बारे में लिख सकते हो, गुजरात के कल्चर के बारे में लिख सकते हो, उसकी हेरिटेज के बारे में लिख सकते हो, कश्मीरी पंडित की कल्चर्स के बारे में लिख सकते हो, पंजाब के खाने के बारे में लिख सकते हो, गुरुद्वारा जो दिल्ली में है उसके बारे में भी बना सकते हो, ताजमहल, ये सब जितने भी जो है ऐतिहासिक धरोहर है उनके बारे में बता सकते हो, केरला के टूरिज्म के बारे में, हैदराबाद, सिक्किम, महाराष्ट्र, डांस की फॉर्म जो है इंडिया में मौजूद है उनके बारे में, पंजाब की हेरिटेज रिसोर्सेज के बारे में, कलकत्ता के बारे में, ठीक है। तो बहुत सारे टूरिज्म जो पहले से बने हुए हैं, ऐतिहासिक धरोहर है इंडिया की, उनके बारे में आप जो है अपनी प्रोजेक्ट synopsis बना सकते हैं। तो ये थी पी टी एस फोर की पूरी जानकारी। सेम जो है पी टी एस फाइव और सिक्स की है, तो उसकी सिर्फ हम थीम डिस्कस करेंगे अगले जो वीडियोज हैं। इस वीडियो को बनाने में मैंने बहुत मेहनत किया है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर ले, क्योंकि एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है बी टी एस के मैं जल्द अपलोड करने वाला हूँ चैनल के ऊपर। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहा होगा। Thank you.